हेलो गाइस, वेलकम बैक, स्वागत है आपका NCERT बुक में। और आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड की प्रवक्ता शिक्षक भर्ती के बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो है मार्च महीने में जो है इसका पेपर कराया गया था और उसका जो है आंसर की भी जारी कर दी गई थी उस टाइम पे, और आप लोग को अपने अपने नंबर पता चल गया होगा। तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी मैंने आपको बताया था। तो एक्चुअल में जो है यहाँ पर काफ़ी लोग जो है असमंजस में है कि एक्चुअल में जो है कितने अभ्यर्थियों को जो है आपकी जो मेन परीक्षा है या कि मुख्य परीक्षा कह सकते हैं या सब्जेक्टिव पेपर कह सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर चुना जाएगा। हालाँकि आपको मैंने जो है दो आर टी आई लिखा होगा जिसमें आपका तीन गुना लिखा था, एक में पंद्रह गुना लिखा गया था। तो एक्चुअल में जो है ऑफिशियली कितना है, तीन गुना है कि पंद्रह गुना है, उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि मैं आपको जो है अब यहाँ पर एक ऑफिशियल अपडेट बताने वाला हूँ कितने गुना अभ्यर्थी को जो है सिलेक्ट होगा, वो सारा कुछ यहाँ पर जो है लिखा गया है प्रोसेसिंग के आधार पर, ठीक है। और वहीं आप लोग को बताऊंगा कि यहाँ पर जो स्क्रीनिंग परीक्षा है लेट क्यों हो रखा है। अब तक जो है यहाँ पर लगभग जो है दो महीने कंप्लीट हो चुके हैं, रिजल्ट अभी तक नहीं आ रखा है, कब तक यहाँ पर आएगा और क्यों यहाँ पर लेट हो रहा है रिजल्ट को लेकर, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा मेरे चैनल को तो प्लीज़ कर लेना, साथ में घंटे वाले का प्रेस करना ना भूलना। तो देखिए दोस्तों, हम ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं। आपको बता दूँ सबसे पहले आप होम पे चले जाना और यहाँ पर आपको यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन मिलेंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आयोग, रूल और नियमावली। तो यहाँ पर जो रूल और नियमावली हैं और यहाँ पर जो आपके जो सिलेक्शन है, जैसे परीक्षा परिणाम, नियमावली जो भी है आपकी, तो वो आप चेक कर सकते हैं। जो यहाँ पर करंट में क्या प्रोसेसिंग है, इस तरह का सारा कुछ आप खुद से देख सकते हो, वेबसाइट में यहाँ पर अवेलेबल है। तो उसी के आधार पर जो है मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो ये नियमावली है उत्तराखंड का, जो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने जो है प्रोसेसिंग का पूरा विस्तार से बताया हुआ है। आप चाहें ऑफिशियल साइट से जो है डाउनलोड कर सकते हैं इस चीज़ को। लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जो आपकी स्क्रीनिंग परीक्षा है उसके संबंध में कितने अभ्यर्थियों को यहाँ पर लिया जाएगा उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, क्योंकि हालांकि बहुत लंबा चौड़ा है, आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। और मेन मुद्दे पर हम यहाँ पर आते हैं। हाँ, ये तो आयोग के द्वारा जो आपकी यहाँ पर परीक्षा है, एक मिनट, साक्षात्कार है यहाँ पे, और यहाँ पे परीक्षा के संबंध में कहाँ पे चले गए, तो ये आप लोग देख सकते हैं आयोग के द्वारा यहाँ पर कहा गया है आठवें नंबर पे प्रारंभिक या स्क्रीनिंग परीक्षा। तो प्रारंभिक जो ये आपकी मान लो दो एग्जाम आपके हैं, एक आपका प्री है और दूसरा यहाँ पर मेंस है, क्योंकि योग्यता प्लस यूके पी एस सी जो है यहाँ पर दो परीक्षाएं मेनली कराता है या किसी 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 में इंटरव्यू यहाँ पर रख लेता है। तो अगर जिसमें आपका प्रारंभिक परीक्षा हो या स्क्रीनिंग परीक्षा हो तो उसके आधार पर तो यहाँ पर क्या कहा गया है, उक्त जो प्रारंभिक स्क्रीनिंग परीक्षा में जो है रिक्त पदों के सापेक्ष जो है सफल अभ्यर्थी के जो अनुपात में यहाँ पर वृद्धि हो सकती है, इस तरह से यहाँ पर कहा गया है। और मेनली यहाँ पर देखिए इस तरह का जो प्रक्रिया है स्क्रीनिंग परीक्षा को लेकर कहा गया है कि इस नंबर एक रखा गया है कि परीक्षा माध्यम जिसमें जो है मुख्य परीक्षा आयोजित की जानी है, यानी कि आपका जो सब्जेक्टिव है मेन परीक्षा आप समझ सकते हो उस चीज़ को, और उन पदों के सापेक्ष जो है पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को जो है मुख्य परीक्षा हेतु यहाँ पर सफल घोषित किया जाएगा। तो इससे आप लोग क्लियर समझ सकते हो कि ऑफिशियल है कि पंद्रह गुना ही आपको यहाँ पर बुलाया जाएगा। हालांकि आरटीआई में तीन गुना लिखा गया था, पंद्रह गुना भी लिखा गया था, लेकिन मैंने उस टाइम पर बताया था पंद्रह गुना मान के आप चलें। तो ये ऑफिशियली आपको बता दिया है मैंने आपको कि पंद्रह गुना अभ्यर्थियों का जो है मुख्य परीक्षा के लिए, यानी कि आपको सब्जेक्टिव पेपर के लिए सिलेक्शन प्रोसेस होना पड़ेगा। अगर आपको यहाँ पर और अदर भी बता देता हूँ, अगर स्क्रीनिंग परीक्षा के बाद जो है आपका साक्षात्कार होता है, मान लो जैसे पहले प्रोसेसिंग था, तो यहाँ पर क्या प्रोसेस था कि एक से लेकर पाँच अगर पद होंगे किसी पोस्ट में तो पाँच गुना बुलाया जाएगा। अगर छः से लेकर दस पोस्ट होंगे किसी में तो आपको चार गुना बुलाया जाएगा, और ग्यारह से अधिक होंगे तो तीन गुना बुलाया जाएगा। ये प्रोसेसिंग था। अगर ये पहले का जो स्क्रीनिंग में आपका साक्षात्कार परीक्षा में आयोजित करनी हो जिसमें उसके लिए, यानी कि पहले स्क्रीनिंग होता था आपका एग्जाम प्रवक्ता का, उसके बाद साक्षात्कार होता था, तो उसमें प्रोसेसिंग ये था, ठीक है। इसलिए आरटीआई में दो अलग अलग ऑप्शन दिए हुए थे, ठीक है। तो पंद्रह गुना जो है आपका यहाँ पर होगा, क्योंकि यहाँ पर आपका होना है स्क्रीनिंग हो चुका है, आपके डायरेक्ट मुख्य परीक्षा ही होगी, जिसके आधार पर जो है मुख्य परीक्षा में क्या होगा, यानी कि सब्जेक्टिव पेपर है आपका, मुख्य परीक्षा बोल सकते हैं इसको। और इसमें क्या होगा आपका, जितने आपके नंबर आएंगे उसी के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। स्क्रीनिंग का कुछ भी नहीं बनना, ये क्वालिफाइंग नेचर का है, ये आपका मेरिट नहीं बनाता है स्क्रीनिंग वाला, ठीक है। तो पंद्रह गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा। आप अपना काउंट कर लेना कितना कितने यहाँ पर है, तो इस तरह से यहाँ पर है। बाकी मुख्य परीक्षा में जो है, अगर मुख्य परीक्षा के बाद अगर यहाँ पर इंटरव्यू होता है किसी परीक्षा के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, तो इस तरह से रखा गया, बाकी कुछ जानने की जरूरत नहीं है। तो मेन चीज़ आप लोग जान जाइए कि पंद्रह गुना अभ्यर्थी का यहाँ पर सिलेक्शन होना है। अब बात करते हैं भाई कि इसका रिजल्ट क्यों इतना यहाँ पर लेट हो रहा है एक्चुअल में, और कब तक यहाँ पर आ सकता है। काफ़ी अभ्यर्थी आप पूछ रहे, काफ़ी कमेंट कर रहे थे, हालांकि मैंने रिप्लाई किया नहीं कई लोगों का, ठीक है। तो एक तो नोटिफिकेशन नहीं आ रहे, ऊपर से अगर चेक कर रहा हूँ तो बहुत सारे कमेंट दिख रहे हैं मुझे। तो आपको बता दूँ कि यहाँ पर देखिए आना तो आपका दो महीने के अंदर आ जाना था, अभी तक तो यहाँ पर क्लियर हो जाता, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते जो है यहाँ पर जो है स्टाफ की कमी होने की वजह से दिक्कतें हो रही हैं, और इस वजह से जो है आपका रिजल्ट प्रॉपर नहीं बन पा रहा है और प्रॉपर चेक नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कोविड नाइन्टीन का असर यहाँ पर भी पड़ा है, लेकिन अभी जो है आपकी जो यहाँ पर एग्ज़ाम की जो भी यहाँ पर कह सकते हैं रिजल्ट की प्रिपरेशन है वो अभी चालू है, और जल्दी ही आपका जो है रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, और जून तक जो है आपका यहाँ पर रिजल्ट हो सकता है या आपका आ जाए, क्योंकि यहाँ पर आपका लास्ट लास्ट जून तक यहाँ पर हो सकता है, और उसके दो महीने के बाद जो है आपका यहाँ पर एग्जाम हो जाए, क्योंकि यूकेपीएससी के पास ज़्यादा वर्डन नहीं है, ज़्यादा वर्क नहीं है तो आपका जब काम है कंटिन्यू लगा हुआ है, क्योंकि इसके बाद ज़्यादा काम है भी नहीं, वैसे भी ना भर्तियाँ हैं ज़्यादा ना कुछ, आपका प्रवक्ता का ही है। तो जल्दी आपका एग्जाम हो जाएगा, जो भी तैयारी कर रहे हैं अगस्त तक जो है इसका एग्ज़ाम ठीक है हो जाएगा और जून में जो है इसका जो है रिजल्ट घोषित यहाँ पे कर दिया जाएगा। तो वो लोग जो है तैयारी करते रहें, क्योंकि इस बार जो यहाँ पर मेरिट का सिस्टम है वो आपका पंद्रह गुना के आधार पर है। तो पंद्रह गुना के आधार पर जो है मैंने आपका कट ऑफ जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो बना रखी है, उतनी जो वहाँ पर जा सकती है, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर जिसके नाइन्टी प्लस हैं तो वो तैयारी करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि उनका जो है नंबर आना ही है, पंद्रह गुना में जो है नंबर आना ही है। और जिनके कम नंबर हैं उनका थोड़ा सा अभी कह नहीं सकता, फिर भी आप कम नंबर वाले भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी आप लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाकर देख सकते हैं। और जिनके 90 प्लस हैं उनका तो श्योर है कि आपका जो है सब्जेक्टिव पेपर इनकी मेंस परीक्षा के लिए आप तैयारी कर सकते हैं, वहाँ पर आपका हो जाएगा, वहाँ पर जो है आप परीक्षा दे पाओगे, क्योंकि 90 प्लस वाला का जो मेनली जो है होना ही होना है। और मोस्टली जो है आपको बता दिया है उस वाले वीडियो में जाकर देख सकते हैं कितनी कट ऑफ जाएगी, क्या है क्या नहीं है, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।